जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप अपनी निरंतरता इसी प्रकार बनाए हुए हैं। छात्रों, हाल फिलहाल में अपने जीवन यापन के दौरान मैंने कुछ पंक्तियां सुनी हैं, उन पंक्तियों को कुछ इस प्रकार मैंने रखा है जो कि छात्र जीवन में भी आप इसका सही सदुपयोग कर सकते हो। अलग माध्यम से देखोगे तो दूसरी माध्यम बहुत, दूसरे माध्यम बहुत सारे बनते हैं, लेकिन अगर अपने आपका एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की चाह के उद्देश्य से अगर इस पंक्तियों को अपने जीवन में संजोते हो तो कुछ इस प्रकार से समझा जा सकता है। आइए देखते हैं, इसे लिखाया है, history tells us that powerful peoples come from, come from powerful places. ठीक है, इस प्रकार से ये तथ्य दिख रहा है आपको स्क्रीन में। तो कहता है लिखने वाला, बोलने वाला बोलता है कि पावरफुल व्यक्ति जो होता है, हिस्ट्री कहता है, इतिहास कहता है कि पावरफुल व्यक्ति, शक्तिशाली व्यक्ति जो है हमेशा शक्तिशाली जगह से आता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। ब-, पंक्ति में बोल भी रहा है, history was wrong, powerful peoples make places powerful. मतलब जो शक्तिशाली व्यक्ति होता है वो जगह को जो है वो शक्तिशाली बना देता है। तो इसी आशा के साथ, इसी उम्मीद के साथ और इसी जोश उमंग के साथ जय हिंद छात्रों, हम अपने इस प्रश्न सत्र को आज प्रारंभ करते हैं। हमारा विषय चल रहा है भारतीय भूगोल। भारतीय भूगोल का आज टॉपिक है आपका, हमने बहुत सारे सीरियस टॉपिक्स पिछले पढ़ रहे थे आपका, खनिज संसाधन से रिलेटेड, नदी अपवाह तंत्र, नदी घाटी परियोजना। आज जो है हम नक्शे में कुछ आपका नेशनल पार्क की तरफ और आपका अभ्यारण्य की तरफ हम आगे बढ़ेंगे और उस वहाँ हम घूमते हैं। आइए तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए इस सत्र को प्रारंभ करते हैं। आइए छात्रों, ये रहा आपका भारत का भूगोल, हमारा विषय चल रहा है। ठीक है, राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उन प्रश्नों को आज हम इस सत्र में करने वाले हैं। आइए, ये रहा भारत का महत्वपूर्ण जितने भी आपके जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनसे रिलेटेड आपका राष्ट्रीय उद्यान, आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और यहाँ जो है आपको इससे याद करने में आसानी होगी। ठीक है, मैं बार-बार बोलता हूँ आपको कि मैप ओरिएंटेड जो है आप दिमाग को सेट करते रहा करिए। जैसे दिख रहा है यहाँ पर सारा आपका जिम कार्बेट नेशनल पार्क, ठीक है, ये आपका उत्तराखंड वाले क्षेत्र में, ठीक है, वैसे ही आपका काजीरंगा गेंडे के लिए प्रसिद्ध है आपका, ठीक है, राइनो के लिए प्रसिद्ध है। तो इस प्रकार से ये सारे राष्ट्रीय उद्यान हैं। भारत में जो है कुल 105 राष्ट्रीय उद्यान हैं, ठीक है, उनमें से कुछ ये है और बाकी आप याद करना चाहते हैं तो बिल्कुल भी आप याद कर सकते हैं। और साथ ही याद रखना है छात्रों कि भारत में सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो आपका मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र में है। मतलब 10 राष्ट्रीय उद्यान जो है आपको यहाँ देखने को मिलेंगे, ठीक है, घूमने को मिलेंगे। अब घूमने मत चले जाना, ठीक है, बिल्कुल जाना चाहिए, छुट्टी वगैरह आए, आए जो आपका तो उसमें जाओ, पढ़ाई के दौरान, परीक्षा निकट आने के दौरान घूमने मत चले जाना, ठीक है। तो इस प्रकार से हम इन सारे तथ्यों को याद रख सकते हैं, ठीक है। और क्या याद रख सकते हैं हम कि मध्य प्रदेश जो है, बताया मैंने सबसे ज़्यादा आपका राष्ट्रीय उद्यान। तो जब राष्ट्रीय उद्यान सबसे ज़्यादा है तो यहाँ की वन आच्छादन क्षमता भी सबसे ज़्यादा होगी। तो याद रखना है कि भारत के जंगल का 30 प्रतिशत क्षेत्र जो है आपका मध्य प्रदेश में है, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य याद रख सकते हैं। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए हम प्रश्न सत्र प्रारंभ करते हैं, ठीक है। कुछ और नक्शे आपको दिखाई देंगे। ये आपका वह नक्शा है जहाँ पर आपका यहाँ के जो है पशु और यहाँ के पक्षी के लिए जाना जाता है, ठीक है। जैसे देख सकते हैं बांधवगढ़ टाइगर के लिए आपका, कांजीरंगा यहाँ देखेंगे जूम करके देखिएगा आपका राइनो हॉर्न, राइनो के लिए, गेंडा के लिए, ठीक है। उसके साथ आपको दिखेगा राजा जी दिखाई देगा, ठीक है। तो पक्षी के लिए राजा जी वाला एरिया। तो इस प्रकार से हमें इन सारे तथ्यों को याद रख सकते हैं, ठीक है। कहीं ऊपर नीचे हुआ होगा कोई चीज़ डिज़ाइनिंग के दौरान तो क्षमा चाहूँगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। लेकिन मैप ओरिएंटेड बिल्कुल आपके पास सारी सुविधाएं हैं, इन सारी चीज़ों को रटना ही पड़ेगा कि कौन सा जो आपका क्या बोलते हैं राष्ट्रीय उद्यान है कहाँ स्थित है, ठीक है। वैसे हम कुछ प्रकार बायोस्फीयर रिजर्व भी जो है आप देख सकते हैं नक्शे में आगे, ठीक है। ये रहा आपका जहाँ जहाँ आपके पशु पक्षी प्रसिद्ध हैं जहाँ के लिए, वहाँ जो आप देख सकते हैं, है ना। इस नक्शे में किबुल नाम जाओ हिरण के लिए है, कौन से हिरण के लिए है भाई, तो बिल्कुल देखिएगा यहाँ का हिरण जो है आपका विलुप्तता के लिए है, ठीक। तो आगे प्रश्न देखने को आपको मिलेंगे इसमें। आगे बढ़ते हैं, आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ बायोस्फीयर का, चलो आइए बायोस्फीयर भी मैं आप लोग को बता दूँ, ठीक है। उसमें अभी करंट से रिलेटेड भी अपडेट है, ठीक है। नक्शा बना लेते हैं अगर नहीं दिया है तो, ठीक। इस तरफ आना होगा मेरे को। ये रहा आपका भारत का नक्शा, ठीक है, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। यहाँ आपको मिलेगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है भाई, ऐसे समझ जाना, ठीक है। ये निकोबार वाला क्षेत्र है और ये आपका अंडमान वाला क्षेत्र है। तो यहाँ याद रखना है आपको ग्रेट निकोबार, क्या याद रखना है, ग्रेट निकोबार। मैं पॉइंट पिंच करते जा रहा हूँ, आप लोग लिखते जाइएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रख सकते हैं। नीचे से ऊपर चलते हैं, चलो आओ। तो यहाँ दिखेगा आपको ग्रेट निकोबार, ठीक। उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा आपका तमिलनाडु वाला क्षेत्र है, तो यहाँ पर आपको मन्नार की खाड़ी, गल्फ ऑफ मन्नार, ठीक है। यहाँ आपको केरल वाला क्षेत्र दिखाई देगा, तो केरल में याद रखना है आपका अगस्त मलाई, ठीक है, अगस्त मलाई याद रख सकते हैं। ये कर्नाटक वाला क्षेत्र दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर आपका नीलगिरी पहाड़ी है, बताया था पिछले कक्षा में पढ़ाया था तो आपको नीलगिरी की पहाड़ी, तो ये भी बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र है, ठीक है। आंध्र प्रदेश में याद रखेंगे आपका श्रीशैलम, ठीक है, आंध्र प्रदेश में आपका श्रीशैलम, ठीक है। यहाँ आपको गुजरात क्षेत्र दिखाई देगा, यहाँ पर से आपका रन ऑफ कच्छ, ठीक है आपका। उसके बाद है आपका बाजू में दिखाई देगा आपको, ये बायोस्फीयर रिजर्व की बात बता रहा हूँ ना मैं आपको, तो बायोस्फीयर रिजर्व दिखाई देगा आपको मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में पंचमढ़ी और पन्ना दो बायोस्फीयर रिजर्व है। यहाँ बताया मैं कि यहाँ जो है आपका वन के दृष्टिकोण से ये बहुत ही आपका धनी राज्य है, ठीक। उसके बाद आपको मिलेगा छत्तीसगढ़, यहाँ पर दिखाई देगा, तो छत्तीसगढ़ में याद रखना है आपका अचानक मार, छत्तीसगढ़ वाले घूमने जाते होंगे तो मध्य प्रदेश वाले भी पंचमढ़ी पन्ना जाते होंगे घूमने, ठीक है। बहुत अच्छी जगह है, यहाँ जाइएगा घूमने के लिए, ठीक।
उसके बाद जो है आपका अभी मत चले जाइएगा परीक्षा के दौरान, ठीक है, बोले सर बोले हैं तो घूम के आ जाते हैं, ऐसा नहीं, ठीक। यहाँ दिखेगा आपको उड़ीसा, उड़ीसा में याद रखना है सिमलीपाल, लेकिन याद रखिएगा अभी उड़ीसा में एक अपडेट है जहाँ एक और बायोस्फीयर रिजर्व जो है प्रस्तावित है, महेंद्रगिरी वाला क्षेत्र, ठीक है, तो उस प्रकार याद रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका उड़ीसा के बाद झारखंड नहीं याद रखना है, पश्चिम बंगाल वाला क्षेत्र याद रखना है, सुंदरवन, ठीक। उसके बाद आपका <clears throat> यहाँ हिमाचल प्रदेश मिलेगा, कोल्ड डेजर्ट याद रखना है, ठीक है। उत्तराखंड में नंदा देवी याद रखना है, सिक्किम में कंचनजंगा याद रखना है, ठीक है। उसके बाद आपका अरुणाचल प्रदेश में याद रखना है आपका डिब्रू सैखोवा और सॉरी दिहांग दिबांग याद रखना है, ठीक है, ठीक। असम वाला क्षेत्र में याद रखना है आपका मानस, ठीक। तो इस प्रकार से हमें बायोस्फीयर रिजर्व याद होने चाहिए। मैप अकॉर्डिंग बार बार बोलता हूँ, मैप अकॉर्डिंग सारी चीज़ों को बिल्कुल याद करते हुए चलिए। परीक्षा वन डे एग्जाम के परीक्षा उपयोगी बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते हैं, प्रश्न सत्र को प्रश्न सत्र के अनुसार करते हैं। आइए आगे बढ़े। और ज़्यादा अगर डिटेलिंग पढ़ना है तो भारतीय भूगोल की क्लास हमारे ऑनलाइन क्लास में चलती है, तो उसको आप बिल्कुल ज्वाइन करिए। आगे बढ़े, आइए। ये रहा आपका प्रश्न क्रमांक एक, एक किस भारतीय राज्य में सबसे अधिक क्षेत्र वन आच्छादित क्षेत्र है? बताया हूँ पहले ही, कौन सा क्षेत्र है जी? मध्य प्रदेश, ठीक, ये आपका मध्य प्रदेश इसका आंसर होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, ये प्रश्न क्रमांक दो है हमारा, काजीरंगा नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? ठीक है, देखिए फटाक से यहाँ आंसर लगाओ, कहाँ है स्थित हमारा काजीरंगा? असम में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, गेंडे के लिए प्रसिद्ध है। प्रश्न क्रमांक तीन है हमारा, भारत का एकमात्र डॉल्फिन अभ्यारण्य निम्न में से किस राज्य में स्थित है? डॉल्फिन अभ्यारण्य, दिमाग लगाइए, आपका गंगा वाला क्षेत्र बिहार में, ठीक है। तो इस प्रकार याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक चार है हमारा, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने फरवरी 2016 में ओरंग टाइगर रिजर्व की स्थापना के लिए मंजूरी दे दी है। ओके, यह कहाँ पर स्थित है? देखो जी, ये जो है प्रश्न इसलिए रखा गया है कि करंट के अकॉर्डिंग भी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो हमें न्यूज़पेपर को भी अपना रीड करते रहना है और नेशनल पार्क, बायोस्फीयर रिजर्व और आपका अभ्यारण्य से, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से जो कि आपका प्रश्न पूछे जाते हैं, डबल डबल बोल दिया, तो आपको याद रखना अनिवार्य है, ठीक है। तो ये सारे तथ्य याद रखना है। तो कहाँ है ओरंग टाइगर रिजर्व? याद रखना है आपका असम में है ओरंग टाइगर रिजर्व, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। भारत का फल समुद्री जैव विविधता, फल समुद्री जैव विविधता राष्ट्रीय केंद्र कहाँ स्थित है? ये बिल्कुल नहीं होगा, ये फल की जगह होगा, भारत का जल होगा ये, ठीक है, ठीक है। समुद्री जैव विविधता राष्ट्रीय केंद्र, national centre for marine biodiversity कहाँ स्थित है? फल नहीं होगा ये, ठीक है। कोचीन, चेन्नई, मुंबई, ये होगा आपका। फिर नाराज हो गए बोर्ड महोदय, ठीक है, मत होइए आप नाराज, ठीक है। ये क्या होगा आपका? पहला होगा। ओहो, क्या होगा देख लो, यहाँ लिख देता हूँ, है ना, वहाँ जो है आपका इसे काट दीजिएगा, ठीक, नाराज हो रहे हैं आज ये ज़्यादा। ठीक है, तो कहाँ है आपका? याद रखिएगा जामनगर गुजरात वाले क्षेत्र में आपका पहला क्या बना है? National centre for marine biodiversity. ठीक है, यहाँ क्या होता है भाई, जितने भी जलीय जीव हैं उनका संरक्षण एवं संवर्धन किया जाता है। ठीक है, उनका जो है आपका विकास किया जाता है। ठीक है, अब विकास ऐसे नहीं कि उन लोग को घर बना के दे रहे हैं, खाना बना, अरे भाई उनका जो प्रजाति है जो विलुप्त हो रहा है उसको संरक्षित करना है। ठीक है, उस प्रकार से याद रखना है। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक छः हमारा, डॉक्टर सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? इसमें दो अपवाद है, बिल्कुल याद रखिएगा। पक्षी अभ्यारण्य बोलेगा तो गोवा लेना है आंसर, ठीक है, लेकिन अगर बोलेगा सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है तो आपका जम्मू कश्मीर। ठीक है, तो याद रखना, इसे आगे बढ़ते हैं। आइए प्रश्न क्रमांक सात है हमारा, किस राज्य में नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तुरंत लगाओ, कर्नाटक। नागरहोल कहाँ है? कर्नाटक में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आइए, रामेश्वर रामेश्वर और तूतीकोरिन के बीच 21 द्वीप किस चर्चित नाम से जाने जाते हैं जो कि दुनिया का बेहतरीन समुद्री बायोस्फीयर रिजर्व है? अभी बताया हूं थोड़ी देर पहले, रामेश्वरम वाले क्षेत्र में दिखे गए यहाँ मन्नार की खाड़ी। फिर नाराज हो गए। ठीक है, क्या दिखाई देगा? मन्नार की खाड़ी। ठीक, आगे बढ़ते हैं। आइए प्रश्न क्रमांक नौ है हमारा, पेरियार गेम अभ्यारण्य प्रसिद्ध है, किसके लिए प्रसिद्ध है भाई? देखिए, शेर के लिए, चीतादार हिरणों के लिए, बाघों के लिए, जंगली हाथियों के लिए। याद रखिएगा पेरियार जो है आपका जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। ठीक, इस प्रकार से प्रश्न बनाना है इसका। ठीक, तो ऐसे तथ्य आपको न्यूज़ पढ़ते रहेंगे तो आपको दिखाई देगा। ज़्यादा हो तो गूगल सर्च मारो, उसमें दिखाई देता है सारे अभ्यारण्यों के बारे में अपडेट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक दस है हमारा, नंदा देवी जीवमंडल किस राज्य में स्थित है? नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व अभी बताया मैंने, उत्तराखंड वाला क्षेत्र। ठीक है, नंदा देवी उत्तराखंड में, उससे पहले कोल्ड डेजर्ट, फिर कंचनजंगा कहाँ मिलेगा? सिक्किम में मिलेगा। पूरा मैप ओरिएंटेड सेट करके याद करो सारी चीजें। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक ग्यारह है, अभ्यारण्य राइनो के लिए जाना जाता है। ओके, पहले ही बताया हूं, काजीरंगा। ठीक है, तो इस प्रकार से प्रश्न हमें सॉल्व करते हुए चलना है और याद करते हुए भी चलना है, याद रखिएगा। ठीक है, प्रश्न क्रमांक बारह है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत नहीं आता? ओके, कान्हा केसली आता है, रणथंभौर आता है, जिम कार्बेट भी टाइगर रिजर्व के अंतर्गत आता, प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत आता है, लेकिन आपका किबुल लामजाओ नहीं आता। ये बिल्कुल हमें याद रखना अनिवार्य है। ठीक है, और यही जो है आपका किबुल लामजाओ वाला क्षेत्र यहाँ आपका मिलेगा संगई, संगई हिरण, ये जो है विलुप्तता के कगार में आ रही है, तो इसका संरक्षण एवं संवर्धन किया जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो इस प्रकार से आगे बढ़ते हैं। आइए प्रश्न क्रमांक तेरह हमारा, राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है, किसके लिए है? देखो आपका महसेर मछली के लिए, एशियाई हाथी के लिए, कस्तूरी मृग के लिए या आपका चीतल का। तो याद रखिएगा राजा जी वाला के लिए एशियाई हाथी के लिए, ठीक है, इस प्रकार से याद रखना। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक चौदह हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा एक नेशनल पार्क इसलिए अनूठा है कि वह एक प्लवमान वनस्पति से युक्त अनूप होने के कारण समुद्र समुद्र सॉरी समृद्ध जैव विविधता को बढ़ावा देता है। ओके, देखिए आगे बढ़ते हैं। Bhitarkanika national park, Keibul Lamjao national park, Keoladeo Ghana national park, Sultanpur national park. तो इसका आंसर क्या होगा, यहाँ देखेंगे आप, किबुल नामजाओ नेशनल पार्क, ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है इसे। आगे बढ़ते हैं, आइए, सॉरी <coughs> क्षमा चाहूंगा। प्रश्न क्रमांक पंद्रह है, निम्नलिखित दो कॉलमों में सही कॉलम होगा वो में सही मिलान करें, ठीक है, करते हैं भाई, ठीक है। बांदीपुर नेशनल पार्क कहाँ है आपका? कर्नाटक में है, ठीक है, याद रखना है, एक का फोर होगा। कहाँ है आपका बांदीपुर? कर्नाटक में, तो एक का फोर दिखाई दे रहा है, दो में है, ठीक है, ऐसे प्रश्न सॉल्व करना है। फिर उसके बाद है बुक्सा टाइगर रिजर्व, ठीक है, पश्चिम बंगाल वाले क्षेत्र में मिलता है ये, ठीक है, इस प्रकार से याद रख सकते हैं बुक्सा टाइगर रिजर्व। मत नाराज हो भाई, बिल्कुल ऐसे लगाता हूँ। कहाँ है आपका ये? पश्चिम बंगाल। माउंट आबू लाइफ आश्रयणी, ये सब क्षेत्र कहाँ है? राजस्थान में है, याद रखना है आपका। ये अरावली पर्वत श्रृंखला वाला बताया था ना, अरावली पर्वत श्रृंखला राजस्थान क्षेत्र में ज़्यादा विकसित है। उस प्रकार पेंच नेशनल पार्क कहाँ है आपका? मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो इस प्रकार से लगा सकते हो। तो कौन सा दिख रहा है जी? बी का हो गया थर्ड, कौन से में दिख रहा है बी का थर्ड? दोनों में बी का थर्ड दिख रहा है, okay. Mount Abu wild life आश्रय आपका राजस्थान, ठीक है। यहाँ पर कुछ ना कुछ गड़बड़ है, क्षमा चाहूँगा इसके लिए। माउंट आबू वाइल्ड लाइफ आपका मिलेगा कहाँ? राजस्थान में। तो दिख रहा है सी का वन, सी का वन किस में दिख रहा है? ये होगा इसका आंसर, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक सोलह है हमारा, पंचम जीव संरक्षण पर कहाँ पर स्थित है? ऐसा तो कोई सा जीव संरक्षण नहीं है। पंचमणि लिखाया है, ठीक है, इसको सुधार लीजिएगा। ये क्या है आपका? पंचमणि, ठीक। देखो बोर्ड भी नाराज हो गया, ठीक है। तो पंचमणि, पंचमणि कहाँ है आपका? लगाओ भाई आंसर मध्य प्रदेश वाले। पंचमढ़ी पन्ना अभी बताया हूँ बायोस्फीयर रिजर्व मध्य प्रदेश में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए।
बांदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? बताया हूँ थोड़ी देर पहले, कर्नाटक में है बांदीपुर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आइए। प्रश्न क्रमांक अट्ठारह है, मानस पशु विहार किस राज्य में स्थित है? बताइए भाई। राजस्थान में है कि झारखंड में है कि छत्तीसगढ़ में है कि ऐसा कोई सा नहीं है यहाँ, तो कहाँ होगा? असम में है। ठीक है, तो इस प्रकार से भी त्रुटि अगर दिमाग में सेट होता है तो ऐसे भी बना सकते हैं। मानस <clears throat> और आपका डिब्रू सिखोवा, ये दोनों कहाँ है आपका? असम में। ठीक है, तो याद रखना है आपका बायोस्फीयर रिजर्व। ठीक, यहाँ पर बताया हूँ ना भाई, <clears throat> यहाँ ये असम वाला क्षेत्र है। ठीक है, यहाँ दिहांग दिबांग हो गया, यहाँ मानस और डिब्रू सिखोवा। ठीक है, तो इस प्रकार की चीज़ें भी हमें करते हुए चलना है। ठीक, नक्शा नहीं समझ में आएगा तो अपना नक्शे में बनाओ। ठीक, ये रहा आपका, कहाँ है? असम में। आगे बढ़ते हैं, आइए, किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर स्थित है? ठीक है, तो याद रखना है कहाँ है आपका? उत्तराखंड। उत्तराखंड में वैली ऑफ फ्लावर स्थित है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक बीस है हमारा, मधुमलाई पशु विहार प्रसिद्ध है, किसके लिए है? आपका बाघों के लिए प्रसिद्ध है, याद रखिएगा। ठीक है, इस प्रकार से याद रख सकते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आइए। <clears throat> कर्नाटक और केरल के बीच में स्थित है मधुमलाई, याद रखना है। आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, रणथंभौर वन्य प्राणी अभ्यारण्य है, यहाँ भारत के किस प्रदेश में है? ओके, तथा किसके लिए प्रसिद्ध है? राजस्थान में है और बब्बर शेर के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, बाघ नहीं याद रखना है, किसके लिए प्रसिद्ध है रणथंभौर? बब्बर शेर के लिए। आगे बढ़ते हैं, आइए। ठीक है, भारतीय गेंडे कहाँ पाए जाते हैं? भारतीय गेंडे काजीरंगा अभ्यारण्य में पाए जाते हैं। ठीक है, कई बार बता दिया, याद हो गया होगा अभी तक। गिर का वन शेरों के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, सही बात है। यह किस राज्य में स्थित है? तो गिर याद रखना है, कहाँ है? गुजरात में। गुजरात दिखाई दे रहा होगा, ये रहा गुजरात। ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, कान्हा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो इसे याद रखना अनिवार्य है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? ठीक है, देखते हैं, असम, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिल्कुल तीनों में, तीनों जगह नहीं है। ठीक है, या तो फिर ये उत्तराखंड होगा, नहीं तो आपका क्या बोलते हैं <clears throat> ऐसा ही क्वेश्चन होगा। ठीक है, तो आपका इनमें से कोई नहीं होगा। ठीक, जिम कार्बेट कहाँ? भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान जो है उत्तराखंड में स्थित है जिम कार्बेट, जो कि उत्तराखंड में है, उत्तर प्रदेश में नहीं है, असम में भी नहीं, महाराष्ट्र में नहीं, इनमें से कोई नहीं इसका उत्तर होगा। तो छात्रों, यहाँ हमारे 25 प्रश्नों का संकलन जो है ये कंप्लीट होता है और जो पिछली कक्षाओं में जो प्रश्न पूछे गए थे उन्हें हम कुछ इस प्रकार देखते हैं। आइए, ये रहा प्रश्न और ये रहा उसका उत्तर। जिन जिन छात्रों ने आंसर लगाया वो बिल्कुल सही आंसर लगाया उन्होंने, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आज का प्रश्न जो है वो कुछ इस प्रकार से है, ठीक है, और इसका उत्तर भी आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। पिछले क्वेश्चन के आंसर बहुत सारे बच्चे लोगों ने सही दिए, उनका मैं, उनको मैं बहुत ही आपका उत्साहवर्धन करता हूं। और ये प्रश्न का भी उत्तर बिल्कुल दीजिएगा। ये रहा इंग्लिश मीडियम वाले लोग के लिए और ये हिंदी मीडियम वालों के लिए। तो इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।